वेल्कम टू डिजाइन प्लस डिजाइन प्लस में आपका स्वागत है तो आईए शुरू करते हैं बिना पिसीद देरे के हैं तो आज हम इन्फोग्राफिय डिजाइन क्रेट करने वाले तो पहले हम राइट एंगल लगा लेते हैं और इसके कॉर्नर्स करेंगे हम राउन्ड इसकी वेल्यू रखेंगे हम 95 और 25 और इसकी एक डुप्लिकेट क्रेट करेंगे राइट साइड राइट प्लिक करके और एक नीचे की वाड़ डुप्लिकेट क्रेट करेंगे दोनों को करेंगे गुरूप और इसके साथ चेंटर करके इसको इसके एजिस के साथ एलाइन करेंगे फिर एक राइट एंगल क्रेट कर लेते हैं इसकी हाइट रखेंगे हम 21 और इसको नीचे की और ट्रेक करके एजिस के साथ मिला लेते हैं बाद में कंट्रोल के साथ ट्रेक करेंगे और थोड़ा इंक्रीज करेंगे सेप टूल लेंगे और कंट्रोल क्यू करेंगे और एक नॉट एड़ करेंगे फिर इस नॉट को पकड़के उपर की और ट्रेक कर लेते हैं और एक गाइडलाइन लगाएंगे इस पॉइंट को गाइडलाइन की एजिस के साथ मिला लेते हैं सेंटर करेंगे इसके साथ और स्मार्ट फिल एपलाइ करेंगे इसके अंदर और इसके अंदर बाद में इसको करेंगे डिलीट और इसको भी डिलीट करेंगे इस दोनों को करेंगे हम वेल्ड सरकल लगाएंगे और इसकी वेल्यू रखेंगे हम 17 बाइ 17 फिर इसको ट्रेक करके इसके अंदर प्लेस करेंगे इसकी एक डुप्लिकेट निकालेंगे और राइट साइड प्लेस करेंगे फिर एक राइट एंगल लगाएंगे इसके कॉर्नर राउंड करके इसकी हाइट रखेंगे हम 10 एंएम इसके साथ इसके बाद इसको करेंगे ट्रेक करके बड़ा फिर इसको इसके साथ सेंटर एलाइंग करेंगे और करेंगे चोटा इसमें हम स्मार्ट फिल से फिल करेंगे और इसमें भी फिल कर लेते हैं इसमें अभी के लिए कलर फिल करेंगे यह वाला और इस राइट एंगल को करेंगे हम चोटा इसको करेंगे हम डिलीट फिर इसकी एक डुप्लिकेट क्रियेट करेंगे और इसी तरह इसकी भी डुप्लिकेट क्रियेट कर लेते हैं इसका फिल नन करेंगे और इसका भी फिल नन करेंगे और इसकी आउटलाइंग की भी करेंगे पॉइंट फिप्टी इसकी भी पॉइंट फिप्टी आउटलाइंग करेंगे बात में करेंगे बिट मैप और इसको भी इसी तरह बिट मैप करेंगे दोनों को सिलेक्ट करके ब्लर करेंगे गौश्यन ब्लर वेल्यू रखेंगे हम सेवन पिक्सल्स फिर ट्रांसफरार्सी करेंगे हम 50 और इसको पावर क्लिक इंसाइड इसके अंदर करेंगे और इसको पावर क्लिक इंसाइड इसके अंदर कर लेते हैं दोनों की आउटलाइन नन कर लेते हैं और वाइट कलर फिल करेंगे इसमें कलर फील करेंगे आउतलाइन नन करेंगे इसको डिलीट करेंगे और ड्रॉप सेडोई अप्लाइ करेंगे इसकी एक डूप्लिकेट क्रेंगे ऐन नन करेंगे आउटलाइन इसकी रखेंगे 0.50 फिर बिटमेप बाद में करेंगे ब्लर इसकी वेल्यू 10 पिक्सल रखेंगे इसको पावर क्लिक इंसाइड इसके अंदर कर लेते हैं मजीद शेट करेंगे इसका कलर चेंज कर लेते हैं और एक राइट एंगल इसके टॉप में लगाएंगे इसके कॉर्नर्स की करेंगे हम राउंड इसकी वेल्यू रखेंगे पॉइंट 50 ना हो जाने के बाद टेक्स को इस राइट एंगल के साथ चेंटर एलाइंग करेंगे बाद में टेक्स करेंगे चोटा और उपर की और ड्रेक कर लेते हैं इसकी पेसिंग बढ़ाएंगे ना हो जाने के बाद वर्ट्यूल सेग्मेंट डिलीट तूस की मदद से इसको करेंगे डिलीट पैट एंगल ऐसा कट हो जाएको सब को करेंगे पेजब कि कलर करेंगे चैंज और इसका भी यही कलर रखेंगे बाद में टेक्स को इसके साथ सेंटर एलाइंग करेंगे और रैट साइड ट्रेक करेंगे इस वाले आइकन को इसके साथ सेंटर एलाइंग कर लेते हैं और लेफ्ट साइड ट्रेक करेंगे इसको करेंगे हम इसके साथ सेंटर एलाइंग को करेंगे हम ग्रूप कंट्रोल प्लस जी और इसकी एक डुप्लिकेट क्रियेट करेंगे और इधर लागे प्लेस करेंगे इसमें कलर हम बाइक ठील करेंगे इसको अनगुरूप करेंगे और इसको भी अनगुरूप कर लेते हैं फिर इसको इसके अंदर प्लेस करके पेजब करेंगे और इसके साथ सेंटर करेंगे फिर इसकी एक प्लेस करेंगे इसके अंदर प्लेस करेंगे फिर इसको भी इसके साथ सेंटर करेंगे जो नो को सिलेक्ट करेंगे और गुरूप करके एक डिक्लिकेट निकालेंगे मजीद सेट करेंगे इसको और इसको सब को करेंगे डिलीट फिर इसको और इस आइकन और इस आइकन को करेंगे डिलीट आइकन को और इसको सेंटर एलाइंग करेंगे और इस आइकन को इसके साथ सेंटर एलाइंग करेंगे इसी तरह हम सब को सेंटर एलाइंग कर लेते हैं इसको left side track करेंगे इसको right side track करेंगे इसी तरह सको भी setting करेंगे इसका color हम change कर लेते हैं तो guys आज का video यही sum up करते हुए फीर मिलेंगे एक नए topic के साथ तब तक के लिए अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए जैहिन बंदे मातरम ठैंक यू